पशु आयात निर्यात विधेयक के विरोध में दिगंबर जैन समाज बनखेड़ी का तहसीलदार को ज्ञापन। बनखेड़ी दिगंबर जैन समाज समिति द्वारा सोमवार को पशु आयात निर्यात विधेयक को लेकर एक ज्ञापन बनखेड़ी तहसीलदार को सौंपा गया है, जिसमें केंद्र सरकार द्वारा प्रस्तावित जिंदा पशु निर्यात के विरोध में ज्ञापन दिया गया है। ज्ञापन के माध्यम से बताया गया है कि यह विधेयक भारतीय हित में नहीं होने के कारण इसे प्रस्तावित न किया जाए। वर्तमान में दुनिया भर में किसी जिंदा पशुओं के एक्सपोर्ट की प्रथा की आलोचना कर जिंदा पशुओं के एक्सपोर्ट को बंद करने की मांग की जा रही है। इस विधेयक के पारित होने से राष्ट्रीय पशु संपत्ति के हितों पर बहुत ही प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, जबकि भारत से बड़े पैमाने पर मांस निर्यात के चलते पशु पक्षी वर्ग तो पहले से ही सरकार और इसकी मशीनरी की घोर उपेक्षा एवं उदासीनता का शिकार है। सरकारी स्तर पर कहीं पर तो उनके शोषण तो उनको रोकने की सीमा रेखा हो। आपकी वेबसाइट में दी गई जानकारी में बताया गया है कि आपके मंत्रालय का क्षेत्राधिकार केवल पशुओं के आयात को से संबंधित मामलों तक ही सीमित है और निर्यात मामला डीजीएफटी वाणिज्य मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। इसलिए उपरोक्त प्रस्तावित विधेयक में लाया गया निर्यात का मसला आपके मंत्रालय के कार्य क्षेत्र में नहीं आता। इसी कारण संपूर्ण विधेयक की कानूनी वैधता पर भी प्रश्न चिन्ह खड़े होते हैं। हितग्राही की जागरूकता के लिए इस प्रस्ताव विधेयक को प्रिंट मीडिया के माध्यम से उचित प्रचार दिया जाना था, जो कि नहीं दिया गया। इसके साथ ही हितग्राही द्वारा अपने सुझाव और टिप्पणियां प्रस्तुत करने के लिए भी सामान्यतः साठ दिनों का समय दिया जाता है, पर आपने इसके लिए केवल दस दिनों का समय दिया है, जो कि नाकाफ़ी है। इस तरह के सामान्य मानदंडों को दरकिनार करने से ऐसे प्रतीत होता है कि शायद बाहरी निर्यात स्वार्थ के प्रभाव में इस विधेयक को जल्दबाजी में पास करना चाह रहा है, जो कि दुर्भाग्यपूर्ण है। उपरोक्त आपत्तियों को ध्यान में रखते हुए हमारा निवेदन है कि प्रस्तावित विधेयक को तुरंत रद्द करें और नया विधेयक लेकर आएं, जिसका दायरा केवल पशु पक्षियों के आयात के मसले तक ना हो, जो कि आपके मंत्रालय क्षेत्र में आता हो, जिससे राहत प्रदान हो।